हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल mlm rashid में और मैं दिल से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी लोग मस्त है, जबरदस्त है, शानदार है, बिंदास है। मैं दोस्तों आज फिर से आ चुके एक नई वीडियो के साथ और आज बात करेंगे फ्यूचर ट्रेडिंग से रिलेटेड। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों आज बात करने वाले फ्यूचर ट्रेडिंग के बारे में। जैसे बहुत सारे लोगों का क्या होता है कि फंड लिक्विडेट हो जाता है, उसमें क्या रीजन होते हैं और किस तरीके से हम अपना लॉस को बचा सकते हैं, किस तरीके से फ्यूचर ट्रेडिंग में हम बड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं। आज लगभग चार पांच पॉइंट के ऊपर बात करूंगा। चार पांच पॉइंट ऐसे होने वाले कि अगर इनको आप तरीके से करते हो और प्रॉपर समझ के आप फ्यूचर ट्रेडिंग में ट्रेड करते हो तो आपको लॉस नहीं बल्कि प्रॉफिट ही होगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों कि फ्यूचर ट्रेडिंग में जो चार पांच गलतियां होती है उन चीजों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहली चीज क्या होती है, देखिए फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहा हूं या नॉर्मली स्पॉट ट्रेडिंग हम लोग कर रहे हैं, तो सबसे पहली चीज होती है नॉलेज की, यानी कि नॉलेज लिए बिना हम ट्रेड करते हैं तो लॉस होता ही होता है, चाहे वो स्पॉट ट्रेडिंग कर रहे हैं हम लोग, चाहे वो फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं हम लोग। अब नॉलेज ना होने की वजह से क्या क्या होता है और क्या नहीं होता उन चीजों के ऊपर बात करते हैं। जैसे नॉलेज की अगर मैं बात करूं, जैसे मुझे कैंडल्स रीड करने नहीं आते या मुझे दोस्तों मूविंग एवरेज लाइन लगाने नहीं आती, सपोर्ट लेवल क्या होता है, रेजिस्टेंस लेवल क्या है और मार्केट डंप होगी या पंप होगी, उस तरीके की जब तक हमें नॉलेज नहीं है तब तक हम क्या करते हैं, तुक्का मारते रहते हैं। तुक्का मार के क्या होता है, कहीं ना कहीं लॉस होता जाता है हमारा। देखिए लॉस होने के चांसेस कैसे, सबसे पहली चीज तो होती है कि हम लालच बहुत करते हैं। लालच क्या करते हैं कि भाई एग्जांपल लीजिए, हमने पहले लॉस खाया हुआ है, कहीं भी लॉस कर लिया हमने फ्यूचर ट्रेडिंग या स्पॉट में। अब हम क्या करते हैं कि हम फ्यूचर ट्रेडिंग पे आए और हम लालच ये करते हैं कि यार लिवरेज है ना 25 या 50x तक ले लेता हूं ताकि मेरा जो लॉस है वो कवर हो जाए और फटाफट से मैं प्रॉफिट में आ जाऊं। इस लालच के चक्कर में होता क्या है कि पहला तो लॉस हो चुका था, अब यहां पर बिना नॉलेज के जब ज्यादा लिवरेज लेके करते हैं तो क्या होता है, यहां पर भी लॉस हो जाता है। तो सबसे पहली चीज है कि हमें नॉलेज की बहुत ज्यादा कमी है। ट्रेडिंग चाहे आप फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं चाहे स्पॉट ट्रेडिंग कर रहे हैं, नॉलेज आपको रेगुलर आपको अपनी इंप्रूव करते रहनी है। नॉलेज लिए बिना आप ट्रेड मत कीजिए। देखिए मेरा तो यह मानना है कि पैसा कमाने से अच्छा आप कीजिए मत ट्रेड। ट्रेड अगर आप ट्रेड करना ही चाह रहे हैं या तो नॉलेज इकट्ठा कीजिए या किसी की पेड मेंबरशिप आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर से पेड मेंबरशिप के जो सिग्नल्स प्रोवाइड करते हैं, जिनके सिग्नल्स से आप ट्रेड कर सकते हैं। मेरा भी वीआईपी ग्रुप है जहां पर मैं सिग्नल्स प्रोवाइड करता हूं, अगर वो आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं आप। पहली चीज ये हो गई नॉलेज। सेकंड चीज, लालच बिल्कुल नहीं करना दोस्तों। लालच करते हैं हम लोग के लिवरेज 50x ले लेते हैं, 25 ले लेते हैं, या हाँ कभी-कभी कंडीशन ऐसी होती है कि हमें बिल्कुल कंफर्म है कि ये कॉइन यहां से यहां तक पंप या यहां से यहां तक डंप होगा, वहां पर हम लिवरेज ज्यादा सेट कर सकते हैं। लेकिन जहां पे कंफर्मेशन ही नहीं है वहां पर हमें लिवरेज ज्यादा नहीं लेनी है। सेकंड चीज क्या होता है दोस्तों, एग्जाम्पल लीजिए मार्केट ने करेक्शन लिया या मार्केट बिल्कुल स्टेबल है, तो रात को सोते वक्त हम क्या करते हैं, जैसे 9-10 बज गए तो हम सोचते हैं कि यार इसको जो है बाय करके छोड़ देते हैं, सुबह को देखेगा अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। हम ये सोच के सो जाते हैं, मतलब कॉइन्स हमने ले लिया और हमने बिट लगा दी उसकी और हमने उसको सो गए। लेकिन होता क्या है कि सुबह जब मार्केट खुलती है चार साढ़े चार बजे, उस टाइम हमें ये नहीं पता होता कि मार्केट की सिचुएशन क्या होने वाली है, मार्केट में डंप आने वाला है या पंप आने वाला है। लेकिन हमने क्या किया था, अपने दिमाग से सिर्फ सोचा कि यार कॉइन लेकर रख देते सुबह तक प्रॉफिट दे जाएगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। मोस्टली हमने देखा 90% फंड सुबह को जब उठते तो लिक्विडेट होता मिलता है।
रीजन क्या था? रीजन ये था क्योंकि हमें ये नहीं पता था कि मार्केट खुलने पे डंप होगी या पंप होगी, और यही रीजन होता कि हमारा पैसा लिक्विडेट हो जाता है। थर्ड चीज यहां पर दोस्तों मैंने देखा बहुत से लोग क्या करते हैं, क्रॉस में एंट्री ले लेते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग में। क्रॉस और आइसोलेटेड क्या है उसके ऊपर मैंने पार्ट बनाया था एक फ्यूचर ट्रेडिंग का, अगर वो आप, आपने नहीं देखा तो आप देख लीजिएगा। उसमें मैंने ये बताया था कि आइसोलेटेड के फायदे क्या है और क्रॉस के नुकसान क्या है। देखिए क्रॉस में करके हमारा फंड बिल्कुल जीरो हो सकता है और आइसोलेटेड में हमारा फंड जीरो होने की संभावना नहीं होती है। तो आप कभी भी ट्रेड करें तो आइसोलेटेड के साथ ट्रेड करें, क्रॉस में ट्रेड ना करें, ठीक है। उसके बाद लिवरेज आपने सिर्फ थ्री एक्स, फाइव एक्स या टेन एक्स तक ही लेनी है, लालच नहीं करना आपने। आपने एक तो आइसोलेटेड रखना है, प्लस इसके देखिए सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं, तो लालच बिल्कुल नहीं करना आपने। लालच ये मत कीजिए कि एक ही दिन में आपने डबल ट्रिपल चपल करना है। आप बस ये सोचिए कि पांच दस पंद्रह परसेंट भी आपका निकल रहा है, बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है दोस्तों एक दिन के अंदर पांच दस परसेंट। सेकंड चीज, आपने क्रॉस में ट्रेड नहीं करनी, सिर्फ और सिर्फ आपने आइसोलेटेड में ट्रेड करनी है और लिवरेज आपने थ्री एक्स या फाइव एक्स तक ही लेनी है। चारवीं चीज दोस्तों, आपने रात को ट्रेड लेकर नहीं सोनी, या तो अगर आप ट्रेड ले रहे हैं तो आप आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा उसको आप देखिए सिचुएशन क्या हो रही है, उस हिसाब से उसको आप सेट कर दीजिए, यानी कि स्टॉप लॉस लगा के सोइए। अगर आपने ले भी लिया कॉइन और आपको पता नहीं कि सिचुएशन क्या होगी तो आप स्टॉप लॉस लगा के सोइए, ताकि अगर डंप ज्यादा भी आए तो आपको दो चार पांच दस डॉलर का ही लॉस हो, ज्यादा लॉस ना हो। अदरवाइज ट्रेड मत लीजिए रात को, सुबह को चार साढ़े चार पांच बजे उठिए जब मार्केट ओपन होता है, वहां पर आप सिचुएशन देखिए, उस टाइम आप ट्रेड लीजिए, डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होगा ही होगा। तो ये चीज आप ध्यान रखें दोस्तों फ्यूचर ट्रेडिंग में कि आइसोलेटेड में आपने ट्रेड लेनी है, लिवरेज ज्यादा नहीं लेना, थ्री एक्स फाइव एक्स लेना है। थर्ड चीज आपने लालच नहीं करना, रात को सोते हुए ट्रेड नहीं लेनी है। और सबसे बड़ी चीज है नॉलेज को रेगुलर इंप्रूव करते जाना, कैंडल्स को रीड करने के लिए, ग्राफ को रीड करने के लिए, और बुल फ्लैग पैटर्न क्या होता है, बियर फ्लैग पैटर्न क्या होते हैं, मूविंग एवरेज लाइन क्या है, रेजिस्टेंस क्या है, सपोर्ट क्या है, इन चीजों के ऊपर रेगुलर हमें स्टडी करनी है, रेगुलर इसको सीखना, ताकि अगर आज लॉस हो भी गया तो कोई दिक्कत नहीं, कल के दिन को हमें लॉस ना, इसलिए हमें रेगुलर इसकी स्टडी करनी है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, अगली वीडियो बहुत ही जल्दी लेकर आ रहा हूं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करके कमेंट्स करो, शेयर करना ना भूले। Thank you so much, love you all.